नमस्कार दर्शकों, मैं हूं khushbu seth और आज मैं दी एवरी गर्ल थिंग्स में आपको मैं दिखाना चाहूँगी बहुत सारी नई नई चीज़ जो मैंने ख़रीदी हुई है। जैसे कि Navratri का फेस्टिवल आ रहा है तो आप सभी Navratri फेस्टिवल्स की शॉपिंग में बिज़ी रहेंगे और बहुत सारी चीज़ें जानना चाहेंगे कि कौन सी चीज़ें कहाँ अच्छी मिलती है। तो इस बार मैं लेके आ रही हूँ Navratri एसेसरीज़ और Navratri एसेसरीज़ जनरली जो रहती है वो ऑक्सीडाइज की रहती है, कलरफुल फुंगता वगैरह रहता है। तो वैसी एसेसरीज़ नई ट्रेंडिंग मैं लेके आ रही हूँ और वो एसेसरीज़ मैंने कहाँ से ख़रीदी है, कितने में ख़रीदी है, वो सारी डिटेल्स मैं आपको बताना चाहूँगी। तो चलो शुरुआत करते हैं हमारी फर्स्ट एसेसरीज से, जो कि रिंग कम चेन है। तो रिंग कम चेन जो हमारी है वो ये छोटी सी है, उसकी प्राइस आप सुनेंगे तो वो चौंके रह जाएंगे क्योंकि ये है खाली 155 रुपीज़ की। जी हाँ, और ये मैंने मंगाई है मीशो से। आप देख सकते हैं ऐसी रिंग है, आप ऐसे करके पहन सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगती है जब भी आप गरबा खेलते हो तो, या फिर कहीं भी आ, बाकी सब चीज़ें आजकल साड़ी में भी ऑक्सीडाइज पहनते हैं तो आप इसमें भी यूज़ कर सकते हो। और एक तरीका है इसको पहनने का, और वो तरीका है मैं आपको दिखाना चाहूँगी। ये जो बड़ा, जो दो दो रिंग है, जो बड़ी वाली है वो नीचे पहन लीजिए और छोटी वाली ऊपर पहन लीजिए, और ऊपर वाली आप उसको टाइट कर लीजिए, एडजस्टेबल रिंग दी गई है, सो आप ऐसे भी उसको पहन सकते हैं। सो ये मैंने मंगाई है मीशो से, ये है उसकी सारी डिटेल्स, आप यहाँ ये पिक्चर देख सकते हैं। सेकेंड जो मैंने मंगाया हुआ है वो है सेम वैसे ही टाइप का, लेकिन वो 186 रुपीज़ का है। ये थोड़ा बड़ा है, वो थोड़ा छोटा था, लेकिन ये बड़ा वाला मुझे इतना नहीं अच्छा लगा क्योंकि पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि ये सभी को सूट नहीं करेगा। मतलब जिसके ये नेल आर्ट्स वगैरह रहेंगे तो उसको सूट करेंगे, क्योंकि ये जो फिगर है वो बहुत ही बड़े हैं। सो आप देख सकते हो बहुत बड़े हैं, तो फिर वो आपके नेल्स नहीं रहेंगे तो ये आपको सूट नहीं करेगा। आपके अच्छे लॉन्ग नेल्स है या तो फिर आपकी फिंगर्स थिन और लॉन्ग है तो आपको ये सूट करेगा। और ये भी मैंने मीशो से मंगाया हुआ है। ये ऑक्सीडाइज jewellery है, बहुत ही लाइट है और क्वालिटी वाइज देखने चाहे तो अच्छी है। प्रीवियस वन मुझे ज़्यादा अच्छी लगी इससे। देन सेकेंड आता है ये अमेजिंग नेक पीस। आप देख सकते हैं ये ऑक्सीडाइज का है, लेकिन इसमें स्पेशलिटी क्या है, ये ऑक्सीडाइज में स्टोन है और आजकल का ये ट्रेंडिंग jewellery है जिसमें स्टोन है। इसमें ऑरेंज कलर, ग्रीन कलर भी है।
आप ये पिच देख सकते हैं इसका ऑक्सीडाइज का, और ये खाली थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। ये सेम चीज़ मैंने मीशो से मंगाई है और इसके साथ आप देख सकते हैं इसके इयररिंग्स आए हैं जो बहुत ही प्यारे हैं और आप इसे कोई भी आउटफिट के साथ पहन सकते हैं। Navratri के आउटफिट में ज़्यादातर सभी कलर्स रहते हैं, रेड, ग्रीन, येलो, ऑरेंज, ये तो बहुत ही कॉमन है और कॉन्ट्रास्ट में पहनेंगे तो और अच्छे लगते हैं। और ये मैंने जस्ट अभी एक आउटफिट पे ट्राई किया हुआ है जिसकी फ़ोटो मैं आपको शेयर करती हूँ। ये देखिए जो मैंने पहना हुआ है उसके साथ ट्राई किया है, बहुत ही अच्छा लगता है। और ये नेक पीस सिर्फ थ्री हंड्रेड का है और मैंने मीशो से मंगाया है। आपको मीशो से मंगाना है तो आपको मीशो ऐप डाउनलोड करना पड़ता है प्ले स्टोर से और वहाँ से मंगाना पड़ता है। मैं जनरली कैश ऑन डिलीवरी करती हूँ बिकॉज मैं पहले से पेमेंट नहीं करती हूँ, कभी पार्सल कैसा आता है, पहुँचेगा नहीं पहुँचेगा, you know back of the mind मेरा थॉट रहता है। लेकिन आज तक जितने मंगाए हैं उन्होंने प्रॉपर दिए हैं और आप ट्रस्ट कर सकते हैं। रिटर्न पॉलिसी भी उनकी बहुत अच्छी है। देन ये कम्स, ये आपका लॉन्ग लेग पीस है जो कि 163 का है और ये बॉक्स में आता है और आप देख सकते हैं पैकिंग बहुत ही अच्छा और बढ़िया की हुई है। प्रीवियस सेट भी उन्होंने बॉक्स में ही दिया हुआ था और ये वाला भी बॉक्स में ही दिया हुआ है। प्रीवियस वाला मैंने पहना था, इसके लिए मैंने खोल दिया है और ये आज तक मैंने पहना नहीं है, अभी तक मैंने नहीं पहना है। और ये आप देख सकते हैं कितना प्यारा है, इट्स लवली. एंड ये स्टोन्स वगैरह कुछ नहीं है, ये खाली ऑक्सीडाइज का है, लाइट वेटेड है। क्वालिटी देखने जाए तो प्रीवियस की भी अच्छी है, इसकी भी क्वालिटी अच्छी है, दिख तो अच्छा रहा है, वर्क भी अच्छे हैं, कहीं से भी टूटा या डैमेज नहीं है, सबसे बढ़िया बात ये है। और ये भी मैंने मीशो से मंगाया है। एंड नेक्स्ट हम जाते हैं जो Navratri के लिए स्पेशल है, long chain with ring with pendant, जो कि वो अराउंड, uh, मैं देख के आपको बताती हूँ, long chain with it's around one eighty rupees. ये वन एटी रुपीज़ का है। ये आज तक मैंने पहना नहीं है, लेकिन इसकी जो पैकिंग थी वो मुझे अच्छी नहीं लगी और बहुत ही आप देख सकते हो ऑक्सीडाइज का कलर निकल के आया है। और देखने जाए तो इसकी फिनिशिंग भी इतनी बढ़िया नहीं है बाकी सबकी थी। और 180 में था, बाकी के मीशो के बहुत सारे हैं जो ऐसी टाइप के हैं, वो कम दाम में भी है। और ये वाला है, इसका पिक्चर आपको ये लेफ्ट हैंड साइड दिखाया गया है। और ये जो एसेसरीज है इतनी अच्छी नहीं लगी, लेकिन पहन के भी देख सकते हैं 180 में नॉट बैड ऑल्सो। देखो ऐसा लुक आता है, ऐसा लुक आता है और वो बहुत ही प्यारा लगता है Navratri में। ऐसा एक रिंग जैसा ले लीजिए, एक ऐसा ले लीजिए तो बहुत अच्छा लुक आता है। एंड देन और एक चीज़ है जो मैंने इयरिंग मंगाई है, ऐसे रैंडम इयरिंग मंगाई थी, ऐसे बॉक्स पैकिंग में आई हुई है, जो कि वन थर्टी रुपीज़ की है। वन थर्टी अमाउंट तो कम ही है। अभी देखते हैं क्वालिटी कैसी आई है उसकी।
क्वालिटी इसकी अच्छी है, इसकी आप देख सकते हैं क्लैरिटी वगैरह बहुत ही बढ़िया है और पीस भी अच्छा है, दिखने में भी अच्छा लग रहा है और मुझे ऐसा लगता है पहनने के बाद भी ये प्यारा लगेगा। और ये ऑक्सीडाइज jewellery है जो Navratri में हमेशा ट्रेंडिंग लेती है, लेकिन हाँ हम ये भी कह सकते हैं आजकल तो ऑक्सीडाइज jewellery हम साड़ीज़ में भी पहनते हैं, बहुत जन ड्रेसेस में भी पहनते हैं। ऐसा नहीं है कि खाली Navratri में ही ये ट्रेंड्स है, लेकिन बाकी सब चीज़ में भी ये ऑक्सीडाइज वगैरह की ज्वेलरीज पहनते हैं और बहुत अच्छी रहती है ये। और मैंने खुद ट्राई किया हुआ है पहले भी एक ऑक्सीडाइज jewellery मंगा के, वो आराम से छः सात साल तक अच्छे से रहता है और 130, 140, 180 के बजट में इतने साल रहे, तीन चार Navratri भी पहन लिया तो बहुत अच्छे से अपना वसूल हो जाता है। ये रैंडमली मैंने मंगाया था, मैंने सोचा कि ये गोल्डन प्लेटेड आएगा, लेकिन ये गोल्डन नहीं आया और हाँ गोल्डन आया। ये ऊपर का ब्रॉन्ज था, इसके लिए मुझे लगा कि ये गोल्डन नहीं आया, लेकिन ये गोल्ड में आया है, एक ब्रॉन्ज में आया है। और ये चेन है जो मैंने रैंडमली मंगाई थी, वो आप Navratri के लिए नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ऐसे ही आप यूज़ कर सकते हैं। ये सारी फोर पीस चेन है जो मुझे अराउंड वन फोर्टी रुपीज़ में मिली है और आप देख सकते हैं you can wear it on any outfit, ऐसे वेस्टर्न में या तो फिर पंजाबी वगैरह में पहन सकते हैं। इसकी फ़ोटो यहाँ है, लेफ्ट हैंड साइड पे आप देख सकते हैं। ये भी मैंने मीशो से ही मंगाया है। ये भी देखिए कितना प्यारा है, क्यूट सा है, बच्चे लोग भी उसे पहन सकते हैं। ये सारे क्वालिटी वाइज तो मुझे अच्छे लगे। एक खाली वो जो रिंग विथ ब्रेसलेट था वो मुझे ओके लगा क्वालिटी वाइज, बाकी सब quality wise good to go, amount wise भी वेरी नाइस you know. और सही बात बोलूँ तो मैंने मार्केट बहुत घूमा हुआ है। ये देखिए, ये भी बहुत क्यूट सा है, you know daily wear के लिए आप पहन सकते हो, जो बहुत ही ब्यूटीफुल है। और ये सारे मुझे 140 में मिले, यू इमेजिन, you know कहीं जाते हैं तो ट्रैवलिंग में हमें इश्यू होता है रियल गोल्ड के संभालना या यूँ कहीं गुम हो जाए, तो ये हम डेली में चेंज भी कर सकते हैं। अच्छी अच्छी वैरायटीज़ भी आती है और काफ़ी अच्छा है। 140 में four piece, you know one two three and four, ये फोर पीस मुझे जो 140 में मिला है वो काफ़ी बढ़िया दाम में मिला है और अच्छा है, look wise also very nice. तीन गोल्ड में है, एक ब्रॉन्ज में है, अलग-अलग वैरायटी है, एक डायमंड में है, एक पर्ल में है और एक गोल्ड विद डायमंड में है। सो you know सारे वेरिएशन इसमें कवर हो जाते हैं। शेप भी अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट है, एक राउंड है, एक स्टार है, एक बॉल टाइप है शेप, एक बटरफ्लाई भी है। मतलब जनरली ये गर्ल्स के लिए you know trendy रहते हैं और क्यूट से है, रेगुलर वेयर में आप पहन सकते हो या तो फिर कहीं you know college जाना है, या छोटे बच्चे अभी आजकल you know पहन के जाते हैं तो उनके लिए बेस्ट है, you know कहीं घूम घूमेगा नहीं और घूमेगा भी तो हमें प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ये वन फोर्टी रुपीज़ के चार है। और अभी मैं आपको दिखाती हूँ जो आजकल के Navratri में लेटेस्ट ट्रेंड में आए हैं, ये वाले बहुत ही बढ़िया है। ये दर्शकों मैंने मीशो से नहीं खरीदे हैं, ये मैंने खरीदे हैं भुलेश्वर मार्केट से। वहाँ पे बहुत सारे ऐसे वैरायटी के कलर्स के ये नेक पीस मिल जाएंगे। इनकी रेंज उनके पास 600, 500, depends upon the piece, 700, अ, बहुत ज़्यादा है मुझे लग रहा है इसकी रेंज, because, uh, generally ये भुलेश्वर मार्केट में ये कोई पर्टिकुलर शॉप नहीं है, लेकिन जो भुलेश्वर मार्केट में जो गपुदर खाना है वहीं एक अंकल बैठते हैं, वो सारे ये चीज़ लेके बैठते हैं और बहुत काफ़ी रश होती है शाम के टाइम पे। आप जाए, आप जाना चाहते हो तो आफ्टरनून टाइम पे जाना और कलेक्शन देखने मिलेगा। अ, ज-, अ, हम देखा जाए तो हमें लगता है कि you know कि ये सस्ते में मिल जाने चाहिए, इतने रेंज नहीं होनी चाहिए थी, because, uh, it's like 600 and 700 without earring it's, uh, expensive I feel so. फिर भी मुझे प्यारा लगा और मुझे ख़रीदना था तो मैंने एक ख़रीद लिया। हाँ, उनकी इयररिंग्स भी मैंने ली हुई है, इयररिंग्स उसके साथ नहीं देते हैं, ये इयररिंग्स मुझे अलग से ख़रीदनी पड़ी थी। तो ये इयररिंग्स मुझे 250 की मिली है और, अ, उनके शेप है ये उसके साथ मैच हो रहा था तो मैंने ले लिया ये दोनों चीज़ें। लेकिन ये अकेले इयररिंग्स का शेप देखने जाओ तो मुझे इतना अच्छा नहीं लगा, लेकिन वो सेट में पहनने के लिए ये इयररिंग्स ले लिया। तो आप कैलकुलेट कर सकते हैं 600 for the neck piece and 250 for this, तो 850 का मेरा ये सेट हुआ है Navratri का, जो आजकल की लेटेस्ट ट्रेंड है। मुझे अच्छा लगा, मैंने ऐसा लिया कि you know मैं सारे आउटफिट में पहन सकूँ। तो इसमें रेड आ गया, येलो आ गया, ग्रीन आ गया, सारे कलर्स आ गए। प्लस इसमें आप देख सकते हो कि इसमें ये मोती भी है, ब्लू कलर के है, रेड कलर के है, एंड, uh, नीचे जो ऑक्सीडाइज का काम किया हुआ है, एंड इट्स वेरी ट्रेंडिंग। और ये नेक इयररिंग्स बहुत थोड़े हैवी है ऐसे लग रहा है, पता नहीं अभी डांस करेंगे गरबा खेलेंगे तो रहेगा या ईयर्स में या गुम हो जाएगा। ज़्यादातर मेरे इयररिंग्स गुम हो जाते हैं क्योंकि गरबा खेलते हैं, डांडिया खेलते हैं, तो इतने जोश में और इतने होश नहीं रहता हमें कि कहाँ हमारे ऑर्नामेंट्स गिरे हैं। सो ज़्यादा से मैं गुमा देती हूँ इयररिंग्स। सो आप इयररिंग्स लाइट वेटेड लेना, मैंने गलती कर दी इतने बड़े लेके।
और सेकेंड नेक पीस वो बहुत ही सुंदर है, सेम वैसे ही है, लेकिन ये पिंक में लिया, वो थोड़ा रेड येलो और ग्रीन में था, तो मैंने सोचा ये थोड़ा पिंक you know ये थोड़ा रानी कलर्स आता है, ऑरेंज कलर आता है, वैसे टाइप में लिया जाए। वो शेप अलग था, लॉन्ग में था, तो ये शॉर्ट में ले लिया। इसकी सबसे अच्छी बात मुझे ये लगी कि ये बहुत ही बढ़िया है, मतलब ये जो नीचे का काम है ऑक्सीडाइज का, इसमें भी स्टोन दिए हैं, उसमें स्टोन्स नहीं था। और ये नेक पीस भी मुझे 600 का मिला है और वहीं भुलेश्वर से लिया हुआ है। एंड सेकेंड उसकी इयररिंग्स है टू फिफ्टी रुपीज़ के है इयररिंग। मुझे इयररिंग्स बहुत अच्छे लगे, मतलब मैंने मिक्स मैच किया है वहाँ इयररिंग्स और इनके सेट नहीं रहते, हमें ढूंढना पड़ता है बॉक्स में बहुत सारे, और जब तक परफेक्ट नहीं मिलता मुझे अच्छा नहीं लगता लेना, तो मिल गया परफेक्ट और मुझे इसके शेप्स बहुत अच्छे लगे। तो ये इयररिंग है, हाँ मैंने ये इयररिंग और सेट पहना हुआ है। मैं घाटकोपर में यहाँ पे हमारे वहाँ पे एक डांडिया का, का कंपटीशन रखा था, तो मैं वहाँ गेस्ट ऑफ ऑनर गई थी, तो वहाँ मैंने ये पहना हुआ था। तो ये पहना था तो वो कल खेलते खेलते मेरे से गिर गया, लेकिन लकीली मुझे किसी ने दे दिया तो मुझे वो सेकंड पीस मिल गया मेरा ऐसे, वरना तो मेरा गुम हो जाता था। जैसे मैंने आपको बताया कि हम गरबा खेलते हैं तो हमें होश नहीं रहता है और ये कहीं गिर जाता है, तो वैसे ही हुआ था। ये मुझे मिला 600 प्लस 250, 850 के हुए। एक्सपेंसिव लगे मुझे क्योंकि कहीं और ढूंढती थी तो मुझे किधर अराउंड 500 में विथ इयररिंग्स आ जाता था, लेकिन ठीक है, कभी इमरजेंसी है और अच्छा लगता है तो पहनना रहता है, तो ये चीज़ मैंने ले ली 850 रुपीज़ में। और आपको मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा about Navratri earrings and Navratri के बहुत सारी एसेसरीज भी बताई है, नेक पीस बताई है, रिंग्स बताई है, रिंग्स विद ब्रेसलेट्स बताई है। नेक्स्ट ब्लॉग में मैं आपको बताना चाहूँगी मोर अबाउट Navratri आउटफिट, जो जनरली चनिया चोली रहते हैं, डिफरेंट कलर्स के रहते हैं, तो वो आपको दिखाना चाहूँगी। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट संडे को और मैं एक नया ब्लॉग लेके आऊँगी रिलेटेड Navratri आउटफिट और ये सारी एसेसरीज़ के कलेक्शंस मेरे कैसे लगे आपको हमें कमेंट सेक्शन में बताना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने कहाँ से लिया है, मीशो से जैसे लिया है और अपना भुलेश्वर से लिया है, उसका भी डिटेल्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और जो हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब करना मत भूलना। हमारा शो ये अच्छा लगा तो उसे लाइक और कमेंट करना मत भूलना। बाय, नमस्कार।